Well hi guys, चलो स्टार्ट करते हैं अपना पहला क्राफ्ट जो कि है इयररिंग्स। यस, तो उसके लिए हमें चाहिए एक इयररिंग पेयर, कुछ गोल्डन पर्ल, इसके बाद हमें चाहिए चैन, एक कार्डबोर्ड का टुकड़ा, एक वेलवेट का क्लॉथ। तो ये सब सामान हमें चाहिए इयररिंग्स बनाने के लिए। इसके बाद कार्डबोर्ड के टुकड़े को सर्कुलर वे में काट लेना है। इसके बाद हमें जो हमने कपड़ा लिया था उससे इसे कवर कर देना है पूरे को। Then इसके बाद हमें जो हमने गोल्डन पर्ल लिए थे उसे इसके चारों ओर इंसर्ट कर देना है विद सुई धागे की हेल्प। एंड पूरा सर्कल हमें कंप्लीट कर देना है जिससे कि ये पूरा कवर हो जाए और इसके साइड्स में जो कपड़ा हमने सिला है वो ना दिखे और ये बहुत प्यारा लगे। इसके बाद हमें इसके इसके पीछे लगानी है चैन। उस चैन को हमें सुई धागे की हेल्प से या ग्लूगन की हेल्प से उसमें स्टिक कर देना है। उस चैन को स्टिक करने के बाद हमें उसके अंदर एक इयररिंग का पेयर ले लेना है। आप कोई पुराना भी ले सकते हो या कोई नया भी ले सकते हो। इसके बाद जो हमने लेस का टुकड़ा लिया था उसे इयररिंग पेयर के ऊपर स्टिक कर देना है। Then उसके पीछे हमें वेलवेट का क्लॉथ लगाना है और उस चेन को उसमें स्टिक कर देना है जिससे वो एक अच्छा सा स्टैंड बन जाए और हमारा पूरा इयररिंग कंप्लीट हो जाए। लुक एट this, मैं वीडियो में कैसे दिखा रही हूँ आपको सेम वही प्रोसेस रिपीट करना है। एंड that's it, हमारा ये इयररिंग्स बन के रेडी हो गया है। लुक एट this, कितने ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। आप इन्हें ईजीली घर में बना सकते हो। सो, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही अच्छे इयररिंग्स बने हैं, काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहे हैं। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये इयररिंग्स कैसे लगे हैं। एंड ये वीडियो हम मैंने तीज के ऊपर निकाली है, तो आप तीज के लिए इसमें से कोई भी क्राफ्ट बना सकते हो। तो मूविंग ऑन सेकंड क्राफ्ट, इसके लिए हम बनाएंगे बैंगल्स। इसके लिए हमें चाहिए पुराने बैंगल्स। इसके बाद हमें वही सेम कपड़ा चाहिए जो हमने इयररिंग्स के लिए यूज़ किया था, उसे हमें इसके चारों तरफ ऐसे सिल लेना है। पूरे इन बैंगल्स को हमें कवर कर देना है। आप ग्लूगन की हेल्प से क्लॉथ को चिपका भी सकते हैं या सुई धागे की हेल्प से उसे सिल भी सकते हैं, जैसा भी आपको अच्छा लगे आप ऐसा कीजिए। मैंने इसको सिला है because वो ज़्यादा मजबूत रहता है और ज़्यादा अच्छी फिनिशिंग के साथ वो हो जाएगा। इसके बाद हमें ले लेनी है इस तरह की लेस और उसे बीच वाले बैंगल के ऊपर पूरे में चिपका देना है, जिससे कि वो और ज़्यादा ब्यूटीफुल लगे। ऐसा प्लेन वो अच्छा नहीं लगेगा, तो आपको पूरा कवर कर देना है। Then हमें उसके बाद इसे कवर कर लेने के बाद हमें जो हमारे साइड के दो बैंगल्स हमने तैयार किए थे उसके ऊपर पर्ल लगाने हैं, या आप कोई भी डेकोरेटिव आइटम लगा सकते हो।
जो भी आपके पास हो किसी भी कलर का। सो मैंने देखिए इस तरह से इसे कवर कर लिया है पूरे को एंड इस पर भी डेकोरेटिव आइटम्स लगा दिए हैं। कितने ज़्यादा प्यारा हमारा ये सेट बन के रेडी हुआ है, आप देखना ज़रूर पूरी वीडियो। अच्छा, आप लोग मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको इन सब में से कौन सा क्राफ्ट ज़्यादा पसंद आया है। एंड लुक एट दिस, कितना अच्छे से हमारा ये बैंगल सेट बन रहा है एंड ये पूरा हो चुका है, कितना ज़्यादा प्यारा लग रहा है। आप इसे तीज के ओकेज़न पे खुद बना के पहन सकते हो, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल होगा ये। सो, हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्राफ्ट की तरफ, जो कि बहुत ही अमेजिंग सी painting है। यस गाइस, मैंने आपको पहले ही बताया था मुझे painting का कितना ज़्यादा शौक़ है, तो मैंने इसलिए इसमें painting भी इंक्लूड की है। तो आप लोग भी इस painting को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एंड ये बैंगल्स तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग ही रहे हैं। सो चलो बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्राफ्ट की तरफ। ओके, सो इसके लिए हमें चाहिए एक वाइट पेपर। इसके ऊपर मैंने रेड कलर का कलर किया है एंड उसके नीचे रेड में वाइट मिक्स करके थोड़ा लाइट शेड दिया है। देन इन सभी कलर्स को ना आपस में अच्छे से स्मज करना, जिससे कि ये इक्वल लगे और अलग-अलग पार्टीशन में ना लगे। इसके बाद मैंने इसके नीचे किया है ऑरेंज कलर, जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रिटी लग रहा है। फिर इसके नीचे मैंने येलो कलर किया है एंड उसके नीचे ब्लैक कलर से मैंने ग्रास का लुक दिया है। देन इसके बाद मैंने यहाँ पे पेंसिल से पहले स्विंग करती हुई लड़की ड्रॉ कर लिया है एंड उसे मैं पूरा ब्लैक कलर से कवर कर दूँगी। इस तरह से आप भी इस तरह से कर सकते हैं, या आप बैकग्राउंड को ब्लू शेड में भी रख सकते हैं, एज़ योर विश। इसको पूरे अच्छी तरह से ब्लैक कलर से कवर कर लेना है, जिससे कि ये पूरी हाईलाइट होए और हमारी painting काफ़ी ज़्यादा प्यारी लगेगी। आप इस painting को बनाने के लिए acrylic colour, poster colour, oil colour, fabric colour कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक्रेलिक कलर यूज़ किए हैं बिकॉज़ मेरे पास वो ही थे, तो मैंने उन्हें यूज़ किया है। आप भी कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। एंड देखिए कितना प्यारा हमारा इसमें कलर आ रहा है, कितना अच्छे से सारे कलर आपस में स्मज हो गए हैं। एक अच्छा सा कैनवास रेडी हो चुका है। कितना ज़्यादा प्यारी painting हमारी बनके रेडी हुई है। I hope you like the video. Please like, share and comment. Do subscribe my channel and stay tuned for the amazing amazing content for you. And yes, आप लोग भी मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको किस तरह की वीडियोस देखनी है, तो मैं स्पेशली उस पर वीडियो ज़रूर ज़रूर बनाऊंगी। And guys please support my channel, support my videos. And yes, Rakhi के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा कंटेंट आने वाला है। So stay tune for the all the videos and आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा मेरी राखी सीरीज़ से। तो आप इंतज़ार कीजिएगा मेरी वीडियोस का। मैं बहुत मेहनत करके काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए लेके आऊँगी।